रितिक रोशन तयार है अपने सबसे पसंदीदे क्यारेक्टर्स में से एक कृष को फिर से प्ले करने के लिए कृष इस वन अफ दो मोस्ट लवड इंडियन सुपरहीरो और डारेक्टर आनन्द ने ये कनफर्म किया है कि कृष 4 इस हैपनिक क्रिष आज के टाइम में भी उतना ही फेमस है और इसके अल्रेडी तीन पाथ आ चुके है इस सीरीज का पहला पार्ट था कोई मिल गया जिसमें रितिक रोशन प्रीटी जिंटा और रेखा जी थे सेकंड पार्ट जो की कृष था उसमें रितिक रोशन प्र्यांका चोपडा थे और उसमें नसीर अद्दीन शा ने विलन का किरदार निभाया था इसके तीसरे पार्ट जो की क्रिश थी था उसमें रितिक रोशन ने डबल रोल निभाया था ओन स्क्रीन खुद के पिता का रोल करके और मेंन कैरेक्टर क्रिश करते हुए उसमें उनके साथ प्र्यांका चोपडा और कंगना रनाउत भी थी इस फिल्म के विलिन का किरदान निभाया था विवेक ओब्रॉय ने कोई मिल गया का बजट 35 करोड का था और उसने बॉक्स ओफिस पे 82 करोड कमाई थे तो वही क्रिश का बजट 40 करोड का था और बॉक्स ओफिस पे 126.55 करोड की कमाई की थी Krish series की तीसरी और अब तक की last installment Krish 3 का budget 95 करोर का था और box office record बनाया था 393.37 करोर के Krish 3 के बाद से उसके सारे fans Krish 4 का दिल थाम के इंतजार कर रहे हैं 2021 में रितिक रोशन ने announce किया था कि Krish 4 आईगी और तब से उनके fans बहुत excited हैं और wait कर रहे थे लेकिन उसके बाद से अब तक इस पे कोई update नहीं आया था हाला कि अब ये news confirm हो गई है कि Krish 4 आने वाली है और उसका release 2025 में expected है और ये खबर सुनके Krish के सारे fans बहुत excited हैं हाँ आपने सही सुना डारेक्टर सिधात आनन ने ये confirm कर दिया है कि Ritik Roshan fans के favorite Indian superhero character Krish में लोटेंगे Ritik Roshan फिलाल अपनी film War 2 में busy है और जो अब की most awaited film है फिल्म में Ritik Roshan के साथ Junior NTR को देखा जाएगा जो कि फिलाल Mumbai में है और shoot कर रहे हैं War 2 के लिए Ritik Roshan is back as agent Kabir Dhaliwal in War 2 and Junior NTR is the main antagonist of the film ऐसा सुनने में आया है कि War 2 के makers कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं और Ritik Roshan और Junior NTR का dance sequence हो सकता है film War 2 में वेल उन दोनों को और on screen साथ में dance करते देखना फैंस के लिए visual treat से कम नहीं होगा So are you all also excited to see Ritik Roshan as Krish in Krish 4 Let us know your views in the comment section below and for more such latest updates do follow our page